नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
केंद्र सरकार ने प्याज की सभी किस्मों के निर्यात पर तत्काल प्रभाव से रोक लगा दी है। विदेश व्यापार महानिदेशालय इस संबंध में सोमवार को अधिसूचना जारी की है। इसमें कहा गया है कि प्याज की सभी किस्मों के निर्यात को तत्काल प्रभाव से प्रतिबंधित किया जाता है। बता दें कि इस फैसले का मुख्य उद्देश्य घरेलू बाजार में प्याज की उपलब्धता बढ़ाना और कीमतों को काबू रखना है। प्याज कारोबारियों का कहना है कि मानसून के सीजन में हर साल सब्जियों की कीमतों में तेजी आती है। राजधानी दिल्ली में प्याज की कीमतें चालीस रुपये प्रति किलोग्राम तक पहुंच गई है। किसानों को केसीसी का लाभ दे पलामू उपायुक्त। पलामू उपायुक्त शशि रंजन ने कृषि सहकारिता, मत्स्य गव्य एवं पशुपालन विभाग के कार्यों की समीक्षा की। बैठक में उन्होंने कार्यों की प्रगति लाने सहित अन्य दिशा निर्देश भी दिए। उपायुक्त ने कृषि विभाग की समीक्षा में किसानों को केसीसी का लाभ देने का निर्देश दिया। उन्होंने समीक्षा में पाया कि केसीसी के अठासी सौ बारह आवेदन बैंक में भेजे गए, जिसमें से सोलह सौ तेरह आवेदन को ही बैंक ने स्वीकृति दी है। स्कूल खुलने पर आइसोलेशन सेंटर बनाना होगा। स्कूल खुलने के लिए स्कूलों को कई सारी एहतियात बरतने होंगी। इसकी पूरी सूची स्कूल को भेज दी गई है। बता दें कि इसके तहत स्कूल खोलने के साथ स्कूलों में आइसोलेशन सेंटर भी खोला जाएगा। स्कूल में किसी छात्र, शिक्षक या स्टाफ में कोरोना का किसी प्रकार का कोई लक्षण नजर आता है तो उन्हें तुरंत इस आइसोलेशन सेंटर में रखा जाएगा। इसके बाद ही वे नज़दीकी अस्पताल या कोरोना आइसोलेशन सेंटर में पहुंचाए जाएंगे। झारखंड में सत्रह सौ दो नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से चार सौ संतावन, बोकारो छियालीस, चतरा सोलह, देवघर अट्ठाईस, दुमका पाँच, धनबाद चौरानवे, पूर्वी सिंहभूम एक सौ इक्यानवे, गढ़वा तैंतीस, गिरिडीह चौरानवे, गुमला चौवन, गोड्डा अट्ठाईस, जामताड़ा इक्कीस, हजारीबाग अट्ठाईस, खूंटी उन्नीस, कोडरमा बीस, लातेहार पंद्रह, लोहरदगा पच्चीस, पाकुड़ तीन, पलामू अठारह, रामगढ़ सत्तर, साहिबगंज छप्पन, सरायकेला एक सौ ग्यारह, सिमडेगा नब्बे, पश्चिमी सिंहभूम से एक सौ अस्सी मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या चौंसठ हज़ार चार सौ उनचालीस है, जबकि उनचास हज़ार सात सौ पचास लोग स्वस्थ हुए और पाँच सौ इकहत्तर की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या पचास लाख अठारह हज़ार चौंतीस है, जबकि उनचालीस लाख उनचालीस हज़ार एक सौ ग्यारह लोग स्वस्थ हुए और बयासी हज़ार इक्यानवे की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस इक्यानवे हज़ार छियानवे मिले हैं, जबकि बयासी हज़ार आठ सौ चौवालीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में मंगलवार को आठ की मौत हुई है, जो जमशेदपुर से तीन, धनबाद पश्चिमी सिंहभूम से दो दो व बोकारो से एक की मौत हुई है। मंगलवार को सोलह सौ अड़तीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची पैंतीस सौ तेईस, पूर्वी सिंहभूम सत्ताईस सौ, धनबाद नौ सौ तिरानवे, गिरिडीह तीन सौ बाईस, बोकारो दो सौ सत्ताईस, चतरा दो सौ अठासी, देवघर दो सौ तीस, दुमका एक सौ अठासी, गढ़वा एक सौ पचहत्तर, गोड्डा एक सौ बत्तीस, गुमला चार सौ उन्नीस, हजारीबाग छः सौ पचासी, जामताड़ा चौवन, खूंटी दो सौ अंठावन, कोडरमा पाँच सौ तिहत्तर, लातेहार दो सौ इक्कीस, लोहरदगा एक सौ इकसठ, पाकुड़ इकहत्तर, पलामू पंचानवे, रामगढ़ एक हज़ार, साहिबगंज एक सौ इक्कीस, सरायकेला सात सौ चौरासी, सिमडेगा तीन सौ छिहत्तर, पश्चिमी सिंहभूम पाँच सौ दस मरीज एक्टिव हैं।
झारखंड के 10 जिलों के तिरसठ लाख बच्चों को दिया जाएगा एल्बेंडाजोल। झारखंड में कंटेनमेंट जोन को छोड़कर राज्य के 10 जिलों के बच्चों को कृमि नाशक दवा एल्बेंडाजोल खिलाई जाएगी। इस दौरान सितंबर 2020 में कृमि मुक्ति किए जाने वाले लक्षित बच्चों की कुल संख्या तिरसठ लाख निर्धारित की गई है। बता दें कि स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग झारखंड सरकार की ओर से 15 सितंबर से 30 सितंबर 2020 तक राष्ट्रीय कृमि मुक्ति कार्यक्रम पखवाड़ा का आयोजन किया जा रहा है, जिसके तहत राज्य के बोकारो, धनबाद, रामगढ़, साहेबगंज, कोडरमा, जामताड़ा, पाकुड़, पलामू, सरायकेला, खरसावां और लातेहार जिला में 15 से 30 सितंबर तक कार्यक्रम चलेगा। झारखंड में दलित परिवारों की सुरक्षा और अधिकार का मामला उठाएँगे अमर बाउरी। अमर बाउरी विधानसभा के मानसून सत्र में दलित परिवारों की सुरक्षा और उनके अधिकारों को लेकर आवाज उठाएँगे। यह बातें पूर्व मंत्री अमर बाउरी बीजेपी अनुसूचित जाति मोर्चा के सेवा सप्ताह को लेकर मंगलवार को ऑनलाइन बैठक में कही है। उन्होंने कहा कि राज्य में दलित के साथ हेमंत सरकार का व्यवहार संतोषप्रद नहीं है। भूखल घाटी सहित उनके परिवार के तीन लोगों की मृत्यु राज्य की दलितों की स्थिति को दर्शाती है। तीन दिवसीय दुमका दौरे पर सीएम आज लौटेंगे रांची। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant सोरेन ने अपने तीन दिवसीय दुमका दौरे के दूसरे दिन मंगलवार को कई कार्यक्रमों में हिस्सा लिए। इस बीच उन्होंने लाभुकों के बीच परिसंपत्तियों का वितरण भी किया। सबसे पहले उन्होंने दिसोम मांझी थाना जाकर पूजा अर्चना की और आशीर्वाद लिया। मुख्यमंत्री बुधवार आज वापस रांची लौट जाएँगे। रांची में तेरह जगहों पर आज जांच, आठ हजार टेस्ट का लक्ष्य। कोरोना संक्रमण की रोकथाम को लेकर रांची जिला प्रशासन सक्रिय है। बुधवार को जिले के तेरह जगहों पर संक्रमण जांच के लिए स्पेशल रैपिड टेस्टिंग ड्राइव चलाया जाएगा। बता दें कि इस स्पेशल ड्राइव में जिले के आठ हजार से अधिक लोगों की जांच का लक्ष्य रखा गया है, जिसके तहत Morabadi Ranchi, Jagannathpuri, Ranchi railway station parking, Bahu Bazar, Doranda daily market, Muri Silli, Bakri Bazar store, Kanke, Ratu road, Itki Bazar, Bero, Budhmu Bazar और चान्हो बाजार में जांच किया जाएगा। सहायक पुलिसकर्मियों ने झाड़ू लगाकर विरोध किया। झारखंड के बारह जिलों से आए सहायक पुलिसकर्मियों ने मंगलवार को मोराबादी में विरोध प्रदर्शन करते हुए झाड़ू लगाया और कचरा उठाकर पूरे इलाके की साफ सफाई की। सहायक पुलिस कर्मियों का कहना था कि उनकी मांगों पर कोई ध्यान नहीं दे रहा है, इस वजह से उन्होंने विरोध जताने का नया तरीका खोजा है। सहायक पुलिस कर्मियों का कहना है कि जब तक उनकी मांगें पूरी नहीं होती है तब तक प्रतिदिन नए तरीका से विरोध प्रदर्शन किया जाएगा। सभी सहायक पुलिस कर्मियों का कहना है कि जब तक वे हड़ताल पर रहेंगे सभी लोग वर्दी में ही रहेंगे। राज्य भर में लगभग सतासी सौ लोग ऐसे हैं जो प्लाज्मा डोनेट कर सकते हैं, जबकि हर दिन इनकी संख्या में लगभग 507 लोगों की इजाफा हो रहा है। बता दें कि इसके बावजूद भी राज्य में प्लाज्मा डोनेट करने वालों की संख्या काफ़ी निराशाजनक है। मुख्यमंत्री hemant सोरेन ने 28 जुलाई को रिम्स में प्लाज्मा डोनेट करने की शुरुआत की थी। पिछले ढाई माह में रिम्स में महज सत्तर लोगों ने ही प्लाज्मा डोनेट किया है।
झारखंड में सड़सठ सौ अट्ठाईस करोड़ की सड़क परियोजनाओं पर चल रहा है कार्य। झारखंड में राष्ट्रीय राजमार्गों के निर्माण, चौड़ीकरण पर सड़सठ सौ अट्ठाईस करोड़ लागत की परियोजनाएँ चल रही है। बता दें कि विगत पाँच वर्षों में विभिन्न सड़क परियोजनाओं के माध्यम से भारत सरकार ने झारखंड में तेईस सौ चौरानवे करोड़ रुपए व्यय किए हैं। नरेंद्र मोदी का जीवन देश, समाज और संगठन को समर्पित। मरांडी। भारतीय जनता युवा मोर्चा ने सोमवार को भाजपा प्रदेश कार्यालय में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिवस पर सेवा सप्ताह कार्यक्रम के निमित्त वेबिनार का आयोजन किया। मुख्य अतिथि बाबूलाल मरांडी थे। बाबूलाल मरांडी ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने जीवन को देश, समाज और संगठन के प्रति समर्पित कर दिया है। विकेट या कैच लेने के बाद पहले की तरह जश्न नहीं मना पाएँगे खिलाड़ी। झारखंड राज्य क्रिकेट संघ द्वारा मंगलवार से शुरू हो रहे टी ट्वेंटी क्रिकेट के दौरान मैदान में सब कुछ बदला बदला नजर आएगा। आपको बता दें कि इस दौरान खिलाड़ियों को अकेले में ही जश्न मनाना पड़ेगा। खूंटी के शहरी क्षेत्र में स्थल चिन्हित कर पौधारोपण करें उपायुक्त। खूंटी जिला पर्यावरण समिति की समीक्षा बैठक मंगलवार को उपायुक्त शशि रंजन की अध्यक्षता में उनके कार्यालय कक्ष में आयोजित की गई। बैठक में उपायुक्त ने कहा कि विभिन्न संबंधित विभागों को पर्यावरण संवर्धन के तहत किए जा रहे कार्यों का मूल रूप से सफल संचालन करना आवश्यक है। उन्होंने नगर पंचायत के कार्यपालक पदाधिकारी आशीष कुमार को निर्देश दिया कि शहरी क्षेत्र में स्थल चिन्हित कर पौधारोपण किया जाए। राज्य सरकार आँखें बंद नहीं, आँखें खोलकर कार्य करेगी, Hemant Soren. दुमका जिला के फुटबॉल मैदान में मंगलवार को सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का आयोजन किया गया। मौके पर लोगों को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि राज्य सरकार गरीबों के तकलीफ को समझती है। कोरोना महामारी ने राज्य के समक्ष कई चुनौतियाँ खड़ी की थी, लेकिन सरकार इस महामारी से डटकर मुकाबला कर रही है। इस वजह से आज इस राज्य की चर्चा चारों ओर चल रही है। उन्होंने कहा कि गरीबों, मजदूरों, किसानों के हाल चाल को जानने एवं उन तक सहायता पहुँचाने के लिए इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। राज्य सरकार आँख बंद कर नहीं, आँख खोलकर कार्य करेगी। रामगढ़ में जल आपूर्ति योजना शीघ्र पूरा करने का निर्देश उपायुक्त। पेयजल आपूर्ति योजना हो या सड़क का अधूरा काम, शीघ्र सारे कामों को पूरा किया जाना है। यह बात मंगलवार को डिस्ट्रिक्ट वर्किंग कमेटी की बैठक में डीसी संदीप सिंह ने कही है। उन्होंने कहा कि कई प्रखंडों में दर्जनों योजनाएँ अभी लंबित पड़ी है। कुछ प्रखंड में तो सिर्फ 20 से 30 फीसदी की काम पूरा हो पाया है। घर वापस लौटने के क्रम में मारे गए प्रवासी मजदूरों की संख्या दे कांग्रेस। झारखंड कांग्रेस ने कहा है कि भाजपा सांसद संजय सेठ की ओर से धर्मांतरण जैसे गड़े मुर्दे उखाड़ने की जगह lockdown में सैकड़ों हजारों किलोमीटर की दूरी तय कर पैदल घर वापस लौटने के क्रम में मारे गए प्रवासी मजदूरों की संख्या के बारे में जानकारी दे। कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता आलोक कुमार दुबे ने कहा कि भाजपा नेता हंसुआ के विवाह और पसनी का लगन कहावत को चरितार्थ कर रही है और अपनी उपस्थिति मात्र दर्ज करने के लिए राज्य के लोगों को बदनाम कर रही है। घर बैठे ई ग्रास पर लॉगिन कर स्टाम्प प्राप्त करें। लोगों को घर बैठे ही स्टाम्प उपलब्ध हो, इसके उद्देश्य के साथ झारखंड सरकार द्वारा ई ग्रास सेवा की शुरुआत की गई है। बता दें कि इसके माध्यम से कोई भी व्यक्ति संबंधित शुल्क ऑनलाइन जमा कर स्टाम्प प्राप्त कर सकता है। इसके लिए राज्य सरकार द्वारा झार निबंधन डॉट जी ओ वी डॉट इन पर लॉगिन करना होगा। तेज प्रताप को नोटिस, क्वारंटाइन में रहे बगैर लौटे थे पटना। बिहार के पूर्व मंत्री तेज प्रताप यादव को रांची पुलिस लॉकडाउन उल्लंघन के आरोप में नोटिस भेजेगी। बता दें कि नोटिस सीआरपीसी की धारा चालीस एक के तहत भेजा जाएगा। इस मामले की जांच की जिम्मेवारी सिटी डीएसपी अमित कुमार को दी गई है। झारखंड में संक्रमण जांच की दरें घटी। झारखंड सरकार ने निजी लैब में कोरोना जांच की दर घटाकर पंद्रह सौ रुपये कर दी है। बता दें कि वर्तमान में निजी लैब में आरटीपीसीआर से जांच की दर चौबीस सौ रुपये निर्धारित की गई थी। अब आरटीपीसीआर की जांच किट की कीमत पहले से कम होने के कारण यह दर नौ सौ रुपये तक घटा दी गई है। गढ़वा में रिश्वत लेते मुखिया व सहयोगी रंगे हाथे धराए। एसीबी की टीम ने केतार प्रखंड के बलीगढ़ पंचायत के मुखिया सुरेंद्र प्रताप यादव व उसके सहयोगी पंचायत समिति मनोज साव को रंगे हाथों धर दबोचा है। बता दें कि एसीबी की टीम ने पाँच हजार रुपये जब्त कर लिए हैं तथा रिश्वत लेने के आरोपी मुखिया व पंचायत समिति सदस्य को गिरफ्तार कर मेदिनीनगर ले गई। सीबीआई ने लालू यादव की मुश्किलें बढ़ाई। चारा घोटाले के मामले में सीबीआई के हल्फनामे से जमानत का प्रयास कर रहे लालू प्रसाद की मुश्किलें बढ़ गई है। बता दें कि हल्फनामे में किसी भी मामले में सजा की अवधि पूरी नहीं होने का तर्ज देकर सीबीआई ने अदालत में लालू की जमानत का विरोध किया है। सीबीआई ने धारा चार सौ सत्ताईस को इसका आधार बनाया है। पलामू के तीन युवक नहाने के क्रम में बहे। झारखंड के पलामू प्रमंडल सह जिला मुख्यालय मेदिनीनगर सिटी के रेडमा मोहल्ले के निवासी तीन लड़के मंगलवार की सुबह में उत्तर कोयल नदी में बह गए। बता दें कि पलामू और लातेहार जिला की सीमा पर स्थित पलामू टाइगर रिजर्व अंतर्गत केचकी संगम में शहर के सात लड़के नहाने गए थे, जिस क्रम में तीन युवकों ने बह गए।
झारखंड हाई कोर्ट में दो जजों ने पद व गोपनीयता की शपथ ली, जिसमें जस्टिस संजय कुमार द्विवेदी एवं जस्टिस दीपक सम्मिलित हैं। पलामू में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने तीन हजार छात्राओं को ऑनलाइन मेंबरशिप दिलाई। रांची के तमाड़ थाना पुलिस ने लूटपाट गिरोह के तीन सदस्य को गिरफ्तार किया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ अवश्य शेयर करें। आपसे रिक्वेस्ट रहेगा आप वीडियो को लाइक अधिक से अधिक करें, साथ ही साथ अपने व्हाट्सएप और फेसबुक पर अवश्य शेयर करें। Thank you.